अस्सलाम वालेकुम, welcome again to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope सभी अच्छे से होंगे। तो जनाब अभी मैंने कुरान पाक पढ़ा है, तो आज के व्लॉग का आगाज़ भी हम यहीं से करते हैं। तो आज जो है ना हमारे घर पे है माशाल्लाह से mayo ki rasam. सब ने कमेंट में माशाल्लाह ज़रूर कह देना है। माशाल्लाह मेरे सब्सक्राइबर भी इतने ज़्यादा अच्छे हैं ना, तो इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं, तो सब ने माशाल्लाह ज़रूर लिखना है कमेंट में, ठीक है। तो आज है छोटे भाई वाली जो साइड पे जो छोटी भाभी है और बड़ी भाभी वाली साइड है ना, दोनों ने mayo ki rasam करने के लिए आना है। तो सारी चीज़ें डेकोरेशन और सभी तैयारियां मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो व्लॉग बहुत मज़े का होने वाला है, आप लोगों ने बहुत इंजॉय भी करना है, माशाल्लाह भी कहना है और साथ में आप लोगों ने जो है ना वो प्यारा सा कमेंट भी कर देना है। नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, मेरे चैनल को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलें यहीं से व्लॉग को शुरू करते हैं।
सो, जनाब यहाँ से तैयारी श्यारी हम लोगों ने स्टार्ट कर दी थी। माइयों का सामान जो है ना सारा डेकोरेशन वाला वो रात को ले आए थे भाई, और रात को बच्चे जो है ना मेरे सो ही नहीं रहे थे। उनका दिल था कि ना रात को सारी डेकोरेशन कर लें, लेकिन जो है ना काफ़ी लेट हो गया था। भाई मेरे काफ़ी लेट आए थे, एक डेढ़ दो बज गए थे। तो मैंने बच्चों को बारह बजे सुला दिया था। मैंने कहा आप लोग सो जाओ, अभी रात के टाइम डेकोरेशन नहीं होनी है तो सुबह के वक्त ही करेंगे। पर बच्चे आपको पता है ज़िद्दी थोड़े मानते नहीं हैं, तो मैंने उनको जो है ना वो ज़बरदस्ती डांट के सुलाया था। तो अभी हम सुबह उठे थे और काफ़ी लेट ही हो गई थी। इस टाइम पे नौ बजे का टाइम था खैर, क्योंकि आज mayo ka function भी था और डेकोरेशन भी करनी थी। और छः बजे के करीब जो है ना वो उन लोगों ने माइयों की मतलब उन लोगों ने हमारे घर में आना था। तो ये था कि हमारा कि एक बजे तक चलो सारी डेकोरेशन हो जाए और उसके बाद हम आराम से तैयार व्यार भी हो जाएंगे ना, क्योंकि तैयारी का भी टाइम चाहिए था, डेकोरेशन भी करनी थी आज, तो काफ़ी सारे काम थे। खैर खाना बनाने से छुट्टी थी। खाना हम लोगों का बारबेक्यू का सारा सेटअप लगाया हुआ था हम लोगों ने, तो वो खाना का इतना ज़्यादा वो टेंशन नहीं थी कि घर में पकाने की और वो चीज़ें समेटने की। एंड आवाज़ मेरी जो है ना उस पर आपने थोड़ा सा <laughs> कर लेना है, इग्नोर करना है, क्योंकि मेरी आवाज़ जो है ना वो ये ढोलकी पे गाने गा के और बस वो आपको पता है शादी पे फिर किस तरह के गले ख़राब हो जाते हैं। तो बस यही दिन होते हैं इंजॉयमेंट के, यही मौके होते हैं जो बाद में याद आते हैं। तो अल्लाह ताला बस खैर सलामती और बस सब चीज़ें खैर खैरियत के साथ हो जाएँ, आमीन सुम्मा आमीन। आप लोगों ने ढेर सारी दुआएं भी करनी है। तो ये है कि अभी जो है वो सारा यही काम हो रहा था। हादिया हुरिया की तबीयत जो है वो थोड़ी नासाज़ ही थी, ख़राब थी। हुरिया का बस वही वाला हाल था, गला ख़राब और नींद नींद और पता नहीं अजीब सा जैसे बच्चे हो जाते हैं ना तबीयत ख़राब होने की वजह से। तो अभी बाहर तो डेकोरेशन हो रही थी, इसको मैंने डांट के कहा कि मेडिसिन पियो, क्योंकि वो भी आपको पता है माओ को याद रखना होता है, बच्चों को तो ख़ुद कुछ भी याद नहीं रहता है कि मेडिसिन खानी भी है नहीं। तो यहाँ मैं इसको खांसी का सिरप पिला रही थी और इसकी दूसरी मेडिसिन दे रही थी इसको। और इनको जो है वो फिर मैंने मेडिसिन दे के ना, मेरा दिल था कि इनको मैं सुला दूँ नहला के, क्योंकि नहाना भी था और बाहर भी सर्दी सर्दी सी थी, तबीयत भी इनकी ठीक नहीं थी। तो मैंने इनको मेडिसिन दे के ना मैंने कहा कि इनको अंडा बॉयल करके थोड़ा सा गर्म सा दूध करके देती हूँ और नहला के इनको बस सारा कवर करके इनके ऊपर ब्लैंकेट दे के इनको सुला देती हूँ। और फिर ये थोड़ी देर चलो एक साइड पे लेटी रहेंगी और काम भी हो जाएंगे, क्योंकि बच्चे इस तरह बीमार होना फिर पीछे पीछे माँ के रीढ़ी रीढ़ी यानी तंग ही करते रहते हैं।
कभी मूड ऑफ है, कभी लड़ाई कर रहे हैं, कभी कोई वजह हो गई है। तो हादिया जो है वो लगी हुई थी साथ डेकोरेशन में पूरा हिस्सा लेने, और हुरिया ये कह रही थी मैंने ना ये वाले गजरे पहनने, ये डेकोरेशन के लिए आए थे, ये सारे पीछे जो वॉल डेकोरेट करनी थी ना उस पर यूज़ होना था ये सारा मटेरियल। तो हुरिया को मैं समझा रही थी कि ये आप दे दो, हम शाम को गेंदे के फूल है ना उसके हम गजरे लेके आएंगे बाहर से। तो वो मान ही नहीं रही थी, बस वही चिड़चिड़ापन और ज़िद्दीपन के नहीं मुझे यही दो गजरे पहनने हैं <laughs> क्योंकि वहाँ पे थोड़े हो रहे थे, तो मैं इसको कह रही थी कि उतार दो, वहाँ पे लगने हैं। तो ये देखिए जनाब इस तरह से ये वाले जो थे ना फूल गजरे टाइप के ये यूज़ होने थे। तो ये पीछे वॉल डेकोरेट हो गई है हमारी, और यहाँ हम लोग ये घड़े वगैरह रख रहे थे माइयों के। माइयों का इस तरह का सेटअप डेकोरेशन काफ़ी अच्छी लगती है ना, क्यूट सी लगती है। तो यहाँ पे हम ये घड़े रख रहे थे और ये दुपट्टे बच गए थे, ये नेट के दुपट्टे थे पीले पीले से, तो ये भी हम ना साथ में इधर ही डेकोरेट कर रहे थे। और पीछे जो है वो टीवी लगा हुआ था, क्योंकि आगे डेकोरेशन हुई थी तो बच्चे घुस के कर्टन के अंदर से टीवी देखने की कोशिश कर रहे थे। और ये प्यारा सा थाल, उसमें कैंडल्स वगैरह लगानी थी, ये एक ही पूरा बड़ा सा थाल ख़रीद के लेके आए थे mayo ki decoration के लिए कि आगे रख लेंगे। तो ये मैंने कहा कि चलो अभी कैंडल तो कैंडल्स जो हैं वो चलानी तो नहीं है, तो इसके अंदर मैं ना रख देती हूँ, जब मेहमान आएंगे तो तभी जलाऊँगी, क्योंकि थोड़ी सी वैक्स होती है उसके अंदर, जो कैंडल्स का वो होता है ना, तो वो फिर ख़त्म हो जाना है। तो यहाँ मैंने फिर ये सारी कैंडल्स वगैरह रखी। अभी हम लोग तैयार नहीं हुए थे, तो बस मतलब अभी ये काम शाम कर रहे थे कि एक दफ़ा ये सारी हो जाए चीज़ें, तो फिर नहाएंगे और फिर सब तैयार होना शुरू हो जाएंगे। और बाहर जो है आज वैसे कह रहे हैं कि धूप निकली हुई थी, लेकिन ये है कि मैं बाहर निकली नहीं और मुझे पता ही नहीं है। अंदर तो फिर ठंड ठंड होती है, धूप में थोड़ा सा फ़ील होता है जाके, जो धूप की गर्माइश होती है तो अंदर तो बिल्कुल ही पता नहीं चलता काम करते कि बाहर धूप भी निकली है या नहीं, बस किसी विंडो से बाहर देखो ना फिर पता चलता है। तो आज मुझे सारे कह रहे थे कि बाहर धूप निकली हुई है, क्योंकि सबसे ज़्यादा मुझे फ़िक्र हो रही थी कि है अगर शादी में ज़्यादा ठंड पड़ गई तो कैसे कपड़े पहनेंगे, क्योंकि मैं तो बहुत ज़्यादा ठंड से ना मुझे मेरे तो हाथ पाँव बहुत ठंडे हो जाते हैं। <laughs> तो जनाब I hope कि मौसम अच्छा हो जाए और मौसम थोड़ी सी धूप वूप निकल आए, तो फिर ज़रा अच्छी शादी भी इंजॉय हो जाएगी।
यहाँ पे मैं तैयार हो गई हूँ जैसा कि मैंने आपको बताया था। और यहाँ पे मैंने गजरा भी पहन लिया, बन के आ गए हैं गजरे। और मैंने अपनी मैक्स भी पहन लिया है, सब कुछ कर लिया है, अपनी चेन भी पहन लिया है, यानी कि चेन एक ही बैंगल्स भी पहन लिया है, रिंग भी पहन लिया है। अच्छा, ये आजकल छोटी वाली रिंग्स बड़ी चल रही है, तो मैंने भी यही पहनी है। और मैंने बाल भी कर लिए, ये हेयर बैंड भी लगा लिया है। तो अब जो है वो सेटिंग भी हो गई है और अब मेहमान भी आ जाएंगे, तो फिर मैं आप लोग को मेहमान को सीन भी दिखाऊंगी और सब कुछ दिखाऊंगी। आप लोग मेरे साथ एंजॉय करें इस पूरी वीडियो में। तो अब जो है वो हमने ढोलकी भी बजानी है, इतनी चीज़ें करनी है। अभी तो ढोलकी नहीं बजानी, अभी जब मेहमान नहीं आए तो हम ढोलकी कहाँ से बजाएंगे।
अभी पहले उनको हम खाना देंगे, अभी तो नहीं, अभी खाना नहीं देंगे क्योंकि अभी तो आए नहीं, आएंगे फिर हम उनके सामने खाना रखेंगे। पहले स्नैक्स टाइम होगा उनका, फिर हम लोग उस उनके सामने जो है वो रखेंगे क्या कहते हैं खाना। उसके बाद हम लोग जो है वो मायो रस्म करेंगे मायो की, और उसके बाद जो है वो होगी हम जो है वो कर लेंगे, यानी कि ढोलकी बजाएंगे। हो गई हूँ मैं तो सबसे पहले तैयार हुई हूँ ना, सबसे पहले तो मैं हो गई हूँ ना। तो मेरे मामू जिनकी मैं हूँ ना, पता नहीं क्या कहते हैं, मैं भूल गई हूँ, ज़हन से निकल गया। शरबाली, हाँ शरबाली हूँ ना, वो वाले मामू का नाम अहमद मामू है ना। तो
सो यहाँ पे जो है सारी चीज़ें हो गई थी, बच्चों को मैंने रेडी कर दिया था। अदनान जो है वो स्प्रे कर रहे हैं सारे घर में, जो है ये स्प्रे स्प्रे वो क्या कहते हैं एयर फ्रेशनर, मेरे जहन में स्प्रे स्प्रे आई जा रहा था तो एयर फ्रेशनर का छिड़काव सारा कर रहे थे। तो मैं कहती ध्यान से कि बच्चों के मुंह पे ना मार दीजिएगा। तो यहाँ बच्चे तैयार हो गए थे और ये जो है अम्ब्रेलास ये पकड़ पकड़ के बड़े खुश हो रहे थे। अभी मेहमान नहीं आए थे, लेकिन ये कि हम सारे जो है ना वो मेहमानों के आने से पहले रेडी हो गए थे। अच्छा लगता है कि अगर मेहमानों के आने से पहले होस्ट को रेडी शेडी होना चाहिए ना, क्योंकि अगर मेहमान गेस्ट पहले आ जाए तो आपने फिर क्या रिसीव करना है उनको, और आप बाद में तैयार हो रहे हो दरमियान में। तो ये हमारी सारी डेकोरेशन थी, आप लोगों को एक लुक दिखा दूँ। मैंने कहा कितनी प्यारी ज़बरदस्त सी लग रही थी। और ये पीछे गजरे इस तरह दुपट्टे हमने लटका के गजरे उसमें लगा दिए थे, तो बहुत ही प्यारा लग रहा था। अम्ब्रेला हमारे पास ना काफ़ी ज़्यादा थी, दस के करीब अम्ब्रेलास थी, तो वो हम लोगों ने जगह जगह जहाँ जहाँ पे अच्छी लगती ना वहाँ वहाँ पे लगा दी थी। जगह जगह पे बस स्प्रेड करके रख दी थी। कुछ दो एक सामने लगा दी थी, कुछ थोड़ी सी ये सीढ़ियों के नीचे हम लोगों ने लटका दी थी। तो ये भी बड़ी प्यारी लग रही थी, पूरा माइयों का बड़ा ज़बरदस्त सा थीम तैयार हो गया था। तो आप लोगों के लिए भी अच्छा सा आइडिया है, अगर आप लोग को भी करना हो ना तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। सारी चीज़ें शाह आलम मार्केट से हम लोगों ने जाके ख़रीदी थी भाइयों ने, तो वहाँ से क्योंकि थोड़ा सा काम जो है ना वो थोड़ा सा अच्छा सस्ता पड़ जाता है। तो यहाँ पे जनाब मेहमान आ गए थे और रस्म भी शुरू हो गई थी। तो पहले बड़े भाई को बिठाया था, फिर छोटे भाई को बिठाया था, लेकिन यहाँ पे क्लिप पे ना थोड़े से आगे पीछे हो गए हैं, पहले छोटे का आ गया। तो यहाँ पे हादिया और हुरिया जो है वो रस्म कर रहे हैं। और मुझे तो जो है ना वो रस्म के दरमियान में कभी मिठाई खिलानी भूल जाती है, कभी उपटन लगाना भूल जाता है। <laughs> दोनों में से एक चीज़ मुझे हमेशा भूल जाती है। लेकिन मेरे बच्चे हैं ना माशाल्लाह, इनको सब कुछ याद रहता है कि हमने पहले पैसे बांटने हैं, फिर हमने जो है वो मिठाई खिलानी है, फिर हम लोगों ने उपटन भी लगाना है। हर चीज़ बड़े अच्छे से माशाल्लाह दोनों कर रही थी। तो यहाँ पे ये वाली बास्केट्स गिफ्ट्स वगैरह आए हुए थे, साथ में दोनों यानी लड़की वालों की साइड से चीज़ें आई हुई थी, वो पड़ी हुई थी। और यहाँ बस हम लोग तस्वीरें वगैरह खींच रहे थे। सभी लोगों की वीडियो मैंने नहीं बनाई है, आप लोग जानते हैं कि सभी लोगों की उनके कंसेंट के बगैर वीडियो बनाना अच्छी बात भी नहीं होती है। तो ये एंट्रेंस वाला एरिया था, ये भी बड़ा प्यारा लग रहा था। एंट्रेंस मैंने आपको नहीं ना दिखाई थी तो मैंने कहा दिखा दूँ। तो ये यहाँ पे छोटी छोटी सी ये इस तरह बास्केट वाली डेकोरेशन की हुई थी।
तो ये जनाब था मेरा सूट। मैंने कहा भाई थोड़ी सी मेरी भी वीडियो बना दो मेरे सूट की, ताकि मेरे जो व्यूवर्स हैं उनको नज़र आ जाए मैंने कौन सा सूट पहना था। तो मैंने ना माइयों को जहन में रखते हुए अब ना वो पीले वाला और हर चीज़ से वो थोड़ा सा निकल गया हुआ उससे। अब ये है कि इस तरह के सॉलिड कलर भी अच्छे लगते हैं माइयों पे, मेरा तो ऐसे ही ख्याल है। तो मैंने काफ़ी सॉलिड कलर ये वाला बनाया था, ऑरेंज कलर का ऊपर गोटा लगा हुआ था ना, डिजिटल गोटा। तो ये मैंने ऑनलाइन ही ऑर्डर किया था, तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था ये वाला। और पहना हुआ भी बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था, सबने बहुत तारीफ़ की थी, एक हट के वो लग रहा था। सॉलिड कलर्स है ना वो पहने हुए वैसे ही माइयों पे मेहंदी पे बहुत अच्छे लगते हैं, सही पंजाबी वाली लुक आती है। <laughs> तो ये मैंने वियर किया था, चूड़ी पजामा बनाया था साथ में, सेम मैंने खुस्सा ले लिया था ऑरेंज कलर का ना सेम। तो पहले तो मेरा तैयार होने के बाद ना मेरा खुस्सा ही नहीं मिल रहा था, तो अम्मी मुझे बोल रही थी कि चलो कोई और पहन लो, तो मैंने कहा कि मैंने बाद में ऑरेंज कलर का क्या करना है ना जूता, मैं तो इसी के साथ मैच करके लेके आई हूँ। तो फिर वो मुझे बस तगो दो करने के बाद मिल ही गया। सो यहाँ पर रस्में जारी थी बस। यहाँ पे अब बड़े भाई वाला आ गया है सीन, ठीक है। पहले हमने बड़े भाई को बिठाया था, फिर उसे छोटे वाले को बिठाया था। तो यहाँ पे मैं और मेरे हस्बैंड आए थे यहाँ पे रस्म के लिए, हमने मिठाई वगैरह खिलाई। यहाँ पे अगेन हादिया हुरी आई थी अपने मामू के साथ, और हादिया तो इतने ज़्यादा बड़ों को कॉपी करती है ना, उसको हंड्रेड का नोट चाहिए था ऊपर से वारने के लिए। वो कह रही थी कि हम मुझे नहीं फिफ्टी का नोट चाहिए, आप सारे सौ सौ पाँच पाँच सौ रुपये <laughs> वार के रख रहे हैं, तो मुझे भी जो है ना वो ज़्यादा पैसे चाहिए। तो बच्चे जो है ना वो बड़ों को बहुत कॉपी करते हैं। तो यहाँ पे जो है माशाल्लाह से फिर दोनों भाइयों ने बैठ के रस्म की और हंसी मजाक जारी था। बस इसी तरह अल्लाह ताला सबको सलामत रखे और खैर खैरियत के साथ सारा शादी का टाइम गुजरे। तो माशाल्लाह ज़रूर आप लोगों ने कमेंट में कहना है, ठीक है। सभी प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स हैं तो लाज़मी आप लोगों ने कमेंट में माशाल्लाह लिखना है। तो जनाब इसी तरह जो है वो फिर सबने ही बारी बारी रस्म की थी लड़की वालों की तरफ से, और बस फिर हम लोगों को जो है ना वो बाहर ही खाना खिलाया था, बारबेक्यू का सेटअप था सारा। तो खाना हम लोगों ने कार पोर्च में इस तरह सारे टेबल्स वगैरह अरेंज किए थे, चेयर्स वगैरह ना, तो वहाँ पे खाया था। तो चलिए जी यहीं पे आज के व्लॉग को एंड करते हैं। आई होप आपने एंजॉय किया होगा। नेक्स्ट व्लॉग के लिए अपना ख्याल रखिएगा, बहुत सारा सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।